हेलो दोस्तों, Vishakha ma'am here with our Hindi subject lesson number four Balika Divas. Okay, here I am Vishakha ma'am, our Hindi subject and lesson number four Balika Divas. सबसे पहले बालिका दिवस, बालिका दिवस इसका मीनिंग क्या है आपको पता है क्या? अगर हम स्कूल में रहते तो बालिका दिन ये जनवरी में आने वाला दिन है, ये हम लोग वहाँ मनाते और हर साल हम लोग मना मनाते थे, लेकिन ये साल कोरोना की वजह से हम सब लोग लॉकडाउन में है, स्कूल नहीं है तो ये मना नहीं पाए। तो ये दिन क्या है, बालिका दिवस मीन्स क्या? सबसे पहले बालिका मीन्स लड़की, दिन मीन्स दिवस मीन्स दिन। इसके बारे में, बालिका दिवस के बारे में नीचे तो इन्फॉर्मेशन दिया ही है, लेकिन मैं चाहूँगी कि उसके पहले मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देती हूँ। थोड़ा सा मैं आपको एक हमारे पुराने ज़माने का, मतलब इंस्टेंट पुराने ज़माने के जो हमारे लोग थे उनके बारे में, उनके वहाँ के लाइफस्टाइल के बारे में मैं बताऊँगी। तो स्टूडेंट्स, आप अपने माँ से, दादी से या दादी के दादी या परदादी अगर आपकी है तो उसको, उनको पूछो कि जितना फ्रीडम अभी आपको मिल रहा है, जितना फ्रीडम आपके पेरेंट्स को, आपके मम्मी को, आपके सिस्टर को मिल रहा है, उतना फ्रीडम उनको था क्या? वो ऐसे घर से बाहर शिक्षा के लिए, ट्रेनिंग के लिए, जॉब के लिए निकलती थी क्या? जैसे लाइफस्टाइल जीने का आपको हक है वैसा लाइफस्टाइल वो जीती थी क्या? उनको ऐसा कुछ भी नहीं मिलता था, क्योंकि पुराने ज़माने के जो लोग थे, सबसे पहले तो वो एजुकेटेड नहीं थे, उन्होंने शिक्षा ग्रहण नहीं की थी, और जिन लोगों ने की थी वो बहुत कम, मतलब मुट्ठी भर लोग थे। और ऐसे लोगों ने शिक्षा ग्रहण की थी कि वो खुद को बोलते हैं ना, मैं स्पेशली उनका नाम इधर मेंशन नहीं करूँगी, लेकिन वो ऐसे बोलते थे कि चलो शिक्षा ये हमारी ही प्रॉपर्टी है, शिक्षा हम लोग ही लेंगे, हमारे बाल बच्चे लेंगे, बाकी दूसरा जो कनिष्ठ वर्ग रहता था उनको वो शिक्षा नहीं लेने देते थे, स्कूल जाने नहीं दे, देते थे। उसमें से लड़कियाँ, गर्ल्स तो बात ही अलग है, मतलब लड़कियाँ स्कूल जाना मतलब उधर उस टाइम कुछ अलग ही, माहौल ही अलग। तो ये टाइप में, ये ज़माने में एक ऐसी लड़ी थी, ये लड़की लड़की थी या ऐसी युवती थी या ऐसी एक लेडी थी जिन्होंने ये सबसे सब सिचुएशन, सब ये जो आ, उनके आसपास का जो ये वातावरण था, ये सब वातावरण से स्ट्रगल करके, लड़ झगड़ के उन्होंने स्कूल में जाना पसंद किया और उनका साथ दिया उनके हस्बैंड ने, उनके पति ने। उनका नाम भी इधर मेंशन है। मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ कि मैं पहले नहीं बता रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि इसके आंसर आप खुद ही मन ही मन में मुझे दो।
कि वो ऐसे वुमन थी जिनको अपने पति का पूरा साथ मिला था, पूरा सहयोग मिला था और पति ने उनको शिक्षा ग्रहण करने का पूरा हक दिया था। फिर समाज चाहे कुछ भी कहे, कुछ भी करे, समाज ने उन्हें बहुत पीड़ित किया, बहुत सताया, लेकिन वो डगमगाए नहीं, उन दोनों के कदम डगमगाए नहीं और बहुत सारे कठिन परिश्रम के बाद उन्होंने शिक्षा ग्रहण की और उन्हीं की बदौलत आज हम लोग शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। तो ये एक बात हमेशा याद रखना कि हम जो जो चीज़ कर रहे हैं आजकल के लाइफस्टाइल में, तो ये हमारे पूर्वजों ने दी हो, दिया हुआ अपना बलिदान है। ये बातें आप हमेशा अपने माइंड में रखो। तो ज़्यादा समय ना गंवाते हुए मुझे लगता है आपको भी एक्साइटमेंट रही होगी, आपको भी ऐसे उत्सुकता रही होगी कि अभी ये कौन सा लेसन है, ये कौन सी लेडी है, ये कौन सी युवती है, उनके हस्बैंड कौन है, उनके पति कौन है और मैम किसके बारे में बात कर रही है, ये आपको जानना है और मुझे बताने की भी बहुत जल्दी है। तो चलो हम लेसन की ओर जाते हैं। बालिका दिवस। सब बच्चे सब बच्चे दुर्वा के घर खेलने के लिए एकत्रित हुए हैं। वहाँ चाची जी और बड़े भैया भी हैं। सब बच्चे दुर्वा के घर खेलने के लिए गए, शायद दुर्वा ने बुल, बुलाया होगा और वहाँ चाची और बड़े भैया भी है। दुर्वा, सृष्टि आज तो तुम बहुत तैयार होकर आई हो। दुर्वा ने क्या बोला? सृष्टि, शायद सृष्टि उसकी फ्रेंड है। सृष्टि आज तो तुम बहुत तैयार होकर आई हो। सृष्टि ने बोला आज तीन जनवरी बालिका दिवस है ना। सृष्टि ने क्या बोला? आज तीन जनवरी है और तीन जनवरी क्या होता है? बालिका दिवस। प्राची, अरे हाँ, कल बहन जी ने बताया था कि सावित्रीबाई फुले का जन्मदिन बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहला कैरेक्टर आपको समझ में आया कौन है ये महान व्यक्ति? सावित्रीबाई फुले, और उनका जन्मदिन बालिका दिवस मनाया जाता है। उनके जन्मदिन के दिवस पर बालिका दिन मनाया जाता है। तो ये महान औरत कौन थी? सावित्रीबाई फुले। चाची जी, सावित्रीबाई फुले महाराष्ट्र की प्रथम शिक्षिका मानी जाती थी। वो कौन थी महाराष्ट्र की प्रथम शिक्षिका? शिक्षिका वो टीचर हो या उन्होंने पढ़ाई ली हो, इसी हिसाब से शिक्षिका वर्ड दिया गया है। अपने पति महात्मा ज्योतिबा फुले फुले के साथ मिलकर उन्होंने लड़कियों के लिए पहली पाठशाला पुणे में शुरू की थी। वो खुद पढ़ी थी, अपने पति का सहयोग लेकर अपने पत, अपने पति के साथ वो भी स्कूल में शिक्षा ग्रहण उन्होंने किया था और पूना में पहला स्कूल उन्होंने लड़कियों के लिए ओपन किया, मतलब खोला था।
ईशान क्या बोल रहा है? आज तक तो लग आज तक तो लगभग सभी लड़कियाँ पाठशाला जाती है, पढ़ाई लिखाई के सभी क्षेत्र में खूब आगे है। ये तो हम लोगों को भी पता है, आपके भी कोई कजिन ब्रदर भाई बहन कोई सिस्टर रहेगी, कोई शायद पायलट रहेगी, इंजीनियर रहेगी, डॉक्टर रहेगी, एमपीएससी यूपीएससी एग्ज़ाम कोई भी रहेगा या टीचर प्रोफेसर। तो आजकल तो ये शिक्षा मतलब इतना कठिन काम नहीं है। अगर शिक्षा ग्रहण करने की हम में कैपेसिटी है तो हमारे पेरेंट्स हमें बहुत शिक्षा देते हैं, बहुत पढ़ाई करने का मौका देते हैं। अगर हम लोगों ने चाहा कि नहीं, पेरेंट्स को बोला कि नहीं मुझे और पढ़ना है, तो पेरेंट्स हमें रोकते नहीं है। तो ये ईशान ने क्या बोला, आज तो, तो आज तक तो लगभग सभी लड़कियाँ पाठशाला जाती है, पढ़ाई लिखाई तो सभी क्षेत्र में खूब आगे है। मंत्र ने क्या बोला, हाँ आज समाज सेवा, शिक्षा, विज्ञान, संगीत, प्रशासन, शोध कार्य, खेलकूद आदि हर क्षेत्र में लड़कियाँ बढ़ रही है। ये सभी क्षेत्र में लड़कियाँ बढ़ रही है। ये तो हमारे लिए प्राउड फील करने वाली चीज़ है, गर्व की बात है, राइट? बराबर बोल रही हूँ ना मैं। सृष्टि, अभी सृष्टि क्या बोल रहे, मेरी माँ बताती है कि शिक्षा हमें स्वावलंबी और सजग बनाती है। सृष्टि क्या बोल रही है, अरे मेरी माँ बताती है कि शिक्षा हमें स्वावलंबी और सजग बनाती है। ऑब्वियसली सही बात है, अगर हम शिक्षा ग्रहण करेंगे तो हम स्वावलंबी बनेंगे, हम दूसरे के ऊपर डिपेंड रहेंगे क्या? अगर हमें कुछ पढ़ाई लिखाई करनी है, अगर हमें कुछ पेपर रीड करना है, अगर हमें कहीं जॉब करना है, हमारे घर का सिचुएशन अगर बोलते हैं ना कंडीशन हमारा ख़राब है, फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब है, तो आपके पेरेंट्स, आपकी स्पेशली मम्मी, आपकी दीदी जॉब करती है ना, क्यों जॉब करती है? और ज़रूरी नहीं कि फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो, कुछ अच्छे घर के औरतें, लेडीज़ भी जॉब करती है। क्योंकि वो क्योंकि वो सेल्फ डिफेंस, वो खुद के ऊपर एक स्वावलंबी बनना चाहती है। उनको छोटी छोटी बातों के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड रहना पसंद नहीं है। इसके लिए आज की लेडी स्वावलंबी है, वो खुद के डिसीजन खुद लेती है, तो इसके लिए वो सभी क्षेत्र में क्या है, आगे है। भैया क्या बोल रहे देखते, कहते हैं एक लड़की शिक्षित होती है तो पूरा परिवार शिक्षित होता है। ये तो हम लोगों को पता है ना, आपके मम्मी को पूछो, ये वर्ड मराठी में शायद है, मुलगी शिकली प्रगति झाली। मतलब क्या, अगर एक लड़की एक लड़की अच्छी तरह से उसने शिक्षा ग्रहण की, वो अच्छी फैमिली में बहू बनकर जाती है, जिस फैमिली में जाती है उस फैमिली को वो क्या बनाती है, अच्छा खासा संसार वो अपना बसाती है। उसके बाल बच्चे बाद में आने के बाद वो खुद शिक्षित है, वो पढ़ी लिखी है, इसलिए उसके आप वो अपने बच्चों के ऊपर अच्छे संस्कार करती है और अपने पूरे फैमिली के साथ अच्छी तरह से बिहेव करती है। तो ये क्या हो गया, मुलगी शिकली प्रगति झाली। मतलब एक लड़की शिक्षित होती है तो पूरा परिवार शिक्षित होता है। देखो आप कभी भी याद ध्यान से देखना, आप किसी ऐसे घर में आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करो कि जहाँ की जो लेडी है कि कोई भी घर, मैं किसी की भी, किसी की, किसी भी घर का नाम मेंशन नहीं कर रही हूँ यहाँ, लेकिन आप की कोई ऐसा घर ये मैं ये करो, नोटिस करो कि जहाँ थोड़ा सा मतलब वहाँ की लेडी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, मतलब उनको ऐसे लोगों के साथ तौर तरीका कैसे बिहेव करना पता नहीं, वो घर का एटमॉस्फेयर देखो कैसा रहेगा, थोड़ा झगड़ालू रहेगा। लेकिन दूसरा ऐसा कोई घर ढूंढो, ऐसा कोई फैमिली ढूंढो जहाँ वो लेडी हाई एजु हायर एजुकेटेड है, अच्छी खासी पढ़ी लिखी है, वेल मैनर्स है, तो उनके घर का एटमॉस्फेयर देखो थोड़ा कूल रहेगा। तो यह क्या हो गया, जैसे लेडी लेडी कोई लेडी हो कोई औरत हो खुद शिक्षित होती है, उसमें जितने संस्कार होते हैं वो संस्कार वो अपने फैमिली में लाने की कोशिश करती है। प्राची ने क्या बोला, हाँ इसलिए हम सबको खूब मन लगाकर पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों आपको भी खूब मन लगाकर पढ़ना चाहिए। ये साल तो हमारा गया, लेकिन अगले आने वाले साल के लिए आपका ये थर्ड स्टैंडर्ड का बेस स्ट्रांग होना चाहिए, नहीं तो फोर्थ स्टैंडर्ड में जाने के बाद पूरा ब्लैंक। थर्ड में पढ़ा क्या, टीचर्स ने तो वीडियो डाल रहे थे, टीचर्स ने तो अपना काम किया, लेकिन जब फोर्थ स्टैंडर्ड की टीचर आपको पूछेगी ये बताओ ये बताओ वो बताओ, तो आप क्या हो जाओगे, ब्लैंक। इसलिए अब भी से स्टडी करना स्टार्ट करो ताकि फोर्थ स्टैंडर्ड में आपको ये सब बातें मालूम होनी चाहिए। तो ये लड़की क्या बोलती है, हाँ इसलिए हम सबको खूब मन लगाकर पढ़ना चाहिए। सभी क्या बोलते हैं, खूब पढ़ेंगे खूब बढ़ेंगे, पढ़ेंगे तो बढ़ेंगे। ओके दोस्तों, यह हमारा लेसन कंप्लीट हो गया। मुझे लगता है आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। ये लेसन से हमें इतना ही जानना है कि पुराने ज़माने में जो औरतों के ऊपर पाबंदी थी, वैसी पाबंदी अभी के लाइफस्टाइल में बिल्कुल नहीं है। अभी हम लोगों को बहुत फ्रीडम मिला है, बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर मिला है, तो उसका हमें क्या करना चाहिए, फ़ायदा उठाना चाहिए। हमें अच्छी खासी पढ़ाई लेके, हमें अच्छी खासी शिक्षा लेके अपना भविष्य क्या करना चाहिए, उज्जवल करना चाहिए। देखो यहाँ डॉक्टर है या साइंटिस्ट बोल सकते हैं हम आपको, डॉक्टर हो बोल सकते हैं या साइंटिस्ट भी बोल सकते हैं, क्योंकि लैब में ऐसा कोट कोट रहता है और ये वेपन्स है वो लैब के है, गर्ल्स है, उसके बाद यहाँ भी गर्ल्स, यहाँ संगीत का सितार है ये मैम के हाथ में। नेक्स्ट पेज, स्वाध्याय, देखी हुई कोई घटना प्रसंग सुनाओ। देखी हुई कोई घटना प्रसंग सुनाओ। अगर आपने ऐसा कोई, मैंने आज तक जितना कुछ बताया, तो ऐसा कोई आपने प्रसंग कहीं देखा है कि किसी घर की लड़की पढ़ना चाहती है लेकिन उसको पढ़ने नहीं दे रहे या क्या है, ऐसा कोई आपको अलग कुछ दिख रहा है तो बताओ मुझे व्हाट्सएप पे। आप कैसे वॉइस मैसेज भेजते हो वैसे। Then पाठशाला में बाल बाल दिवस कैसे मनाया जा गया बताओ। पाठशाला में बाल दिवस कैसे मनाया गया बताओ। लास्ट ईयर तक अगर आप प्रॉपर आपके ध्यान में रहेगा तो आपको लास्ट ईयर पूरा याद रहेगा कि हम लोग बाल दिवस कैसे मनाए थे। आपको स्पीच देते हैं, रोज़ फ्लावर देते हैं, फिर एक छोटा सा स्पीच रहता है मैम का, फिर आप लोगों को थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेशन देते हैं, थोड़ा खेलने के लिए देते हैं और फिर इतना ही शायद। तो और इसके अलावा क्या करते हैं आप बताओ मुझे। तेनाला, तेनाली रामन की कहानी पढ़ो, ये तो भाई आपका फेवरेट है, पढ़ो तेनाली रामन की कहानी और आंसर दो। तीन जनवरी को कौन सा दिवस है? अभी मैंने बोला, बताया आपको, बताओ। महाराष्ट्र की प्रथम शिक्षिका कौन मानी जाती है? कौन? हाय आंसर। शिक्षा हमें क्या बनाती है? शिक्षा हमें स्वावलंबी, और एक आंसर है वो बताओ। एक लड़की शिक्षित होती है तो कौन शिक्षित होता है? पूरा परिवार। आंसर लिख के दो मुझे। महिला क्या क्या कर रही है बताओ। देखो यहाँ पेट्रोल पंप पे महिला है, एक महिला पेट्रोल पंप पे कार्यरत है, काम कर रही है, तो दूसरे महिला अच्छी खासी व्हीकल चला रही, स्कूटर चला रही है। यहाँ देखो कारखाने में महिला ट्रेन में, सॉरी इंजन में, जब ट्रेन छूटती है तो ये सिग्नल दिखाने का काम करते हैं ना, मतलब ड्राइवर की जगह इंजन में ट्रेन काम कर रही है, महिला काम कर रही है। यहाँ देखो महिला कंडक्टर है। मतलब आपको ये पिक्चर नीचे देखो, अरे बाप रे, ये तो महिला देखो कैसे चाँद पे चलने की तैयारी में लगी है। उसके बाद ये तो लॉयल है, वकील है, तो ये कौन है? सैनिक है। तो आपको तुम घर के कौन-कौन से काम करते हो, यह बाद में देखेंगे, मैंने पहले ये एक्सप्लेन करती हूँ। ये आपको ऐसे पिक दिखाए गए हैं कि नॉर्मली अभी कुछ साल पहले ऐसे पिक हम लोग नहीं देख, देख, आ, देख पाते थे। मतलब अभी ये 10-15 साल से हम ऐसे देख रहे हैं, मतलब महिला कंडक्टर या ट्रेन में महिला कार्यरत। ये क्यों? क्योंकि शायद 10-15 या 20 साल पहले ऐसे ही पाबंदी थी, लेकिन अभी नहीं है। तो ये अभी के पिक मैं बोलूँगी आपको कि अभी का लाइफस्टाइल है, अभी महिलाओं को दी गई हुई आज़ादी है, ऐसे ये पिक है। तुम घर के कौन-कौन से काम करते हो बताओ, बताओ मुझे तुम कौन-कौन से काम करते हो, लड़की हो या लड़का हो, अगर लड़की हो तो कौन-कौन से काम करते हो, ये मुझे पर्सनल पे बताओ। So now students, here we complete our lesson. Next time we will meet with our new topic. तब तक के लिए stay home, healthy and work from home. Bye bye.